So hi everyone, so last video में मैंने आपको बताया था various चीजों के बारे में and उसमें मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जब भी हम लोग trend lines trade करते हैं तो उसमें क्या हमें issues आते हैं और कौन-कौन से biases हम लोग को face करने पड़ते हैं तो as promised इस वीडियो में मैं आपको E to Z आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम लोग trend line को trade करने वाले हैं वो भी बिलकुल high probability से and मैं आपको इस वीडियो में कुछ tips and tricks पी बताऊंगा जिससे हमारा काम easy होने वाला है तो मैं अभी एकदम basic से start करता हूँ तो let's say अगर मुझे price उपर जाना है तो वो कैसे जा सकता है तो यह आपको दिख रहा है यहाँ पर यह है आपको uptrend का example तो यह कैसे दिखेगा यह है आपका low यह है आपका high यह है higher low यह है higher high तो जैसे एक higher low and higher high बनता है हमारा uptrend confirm हो चुका है अब यह depend करता है कि अब इसके बाद क्या होगा तो इसके बाद दो possibilities है या तो market again एक higher low बना करके इस swing को break करता है इसको direct break करता है तो यह हमारा market और उपर जाते जा रहा है ठीक है या तो हमारे पास दूसरी condition यह हो सकती है कि यह हो गया हमारा low यह हो गया high यह हो गया higher low and यह हो गया हमारा higher high जब यह higher high बना तो market instead of directly breaking swing low यहाँ पे consolidate करता है तो यह दूँ चीज़ है या तो वो direct break करता है या तो consolidate करता है तो इस consolidation में बाद अगर market यहाँ पे breakout देता है तो हम्में trend line का use इसलिए करते कि हम लोग find कर पाए कि हमारी best opportunity कैसे मिलेगी तो अगर हम लोग क्या करेंगे कि जैसे ही यहाँ पे बना तो हम लोग यहाँ पे लेंगे and यहाँ से हम लोग एक trend line को draw करेंगे ठीक है जैसे हम लोग trend line को draw करते है इसका breakout होता है हम लोगों को यहाँ पे entry लेनी है तो यह था मतलब बहुत ही simple से चीज लेकिन अभी इना इसके अंदर थोड़ी से technicality है कि अब trend lines होनी चाहिए तो कैसी होनी चाहिए तो यहाँ पे जो है हम लोग जो trend lines choose करने वाले है उच trend line में आपको 3 touches होने compulsory है तो यह है हमारा origin यह हो गया पहला touch यह हो गया दूसरा touch और यह हो गया तीसरा touch अगर trend line minimum 3 time tested है यहाँ पे आपको चीज़े याद रखने है कि minimum 3 बार होना ही चाहिए 3 से जादा 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 कितना भी हो सकता है लेकिन minimum 3 हमारा होना चाहिए तो जा करके हमारा trend line successful माना जाता है तो यहाँ पे हो गया एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार एंड उसके बाद यहाँ पे हमारा जा करके breakout आया है तो यह हो गया हमारा एक trend line लेकिन अब जो सबसे बड़ी जो issue होती है वो यह होती है कि जब भी हम लोग live market में trade करने के लिए जाएंगे तो let's say कि chart बन चुका है तो हम लोग trend line easily जा करके draw कर सकते हैं लेकिन live market में कैसे trend line draw करेंगे यह न सबसे जादा issue आता है तो मैं आज आपको इसका भी hack बताने वाला हूँ क्योंकि main video का यही है crux कि हम लोग live market के अंदर हम लोग कैसे anticipate कर सकते हैं कि अभी trend line बन सकती है क्या मुझे अभी trade करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो I hope आपको समझ में आ गया होगा तो जो सबसे पहली चीज है कि अगर market uptrend में है तो वो दो तरीके से break कर सकता है या तो वो directly swing break करता है एक higher high low बनाने के बाद या तो फिर वो consolidate करने के बाद break करता है तो हम लोग यहाँ पर जो भी बात कर रहे है वो consolidation की बात करगे consolidation जब हो रहा है तो यहाँ पर अगर वो trend line बनती है तो जाकर के break होता है अब देखो consolidation हो रहा है तो यहाँ पर एक और possibility बन सकती है जो है अपना type B का SNR right जो हम लोग support and resistance के बारे में पढ़े थे and उसको किस तरीके से draw करना है वो हम लोग कर सकते and दूसरा है हमारा trend line तो यह तो हम लोगों को already पता है तो अभी हम लोग इसका second part जो है trend line के बारे में यह समझने वाले अब देखो consolidation break भी होगा तो आपको consolidation break अगर आप real life में देखने के लिए जाओगे तो आपको ना दो तरीके के दिखेंगे तो मैं आपको यहाँ पर वो सारी draw करता हूँ तो आपको यहाँ पर एक retest लेगा और इस तरीके से जाएगा एक यह दिखेगा आपको and आपको एक और चीज़ दिखेगी जो मैंने आपको बताया कि minimum तीन test वाला दिखने वाला है ठीक है यह हुआ आपको एक दो तीन and यहाँ पर आपको यह बना अब हमें समझना है कि क्या यह trend line है तो answer is absolutely not क्यों क्योंकि अगर आप internet पर जाते हो and trend line का definition को search करते हो तो trend line की जो सबसे important चीज़ होती है वो यह होती है कि trend line में तीन touch होने चाहिए तो आप देखो यहाँ पे कितना touch है एक touch है यह अगर आप इसको यहाँ पर join करते हो तो यह 2 हो गया and third attempt में ही break कर दिया तो य है लेकिन that doesn't mean कि यह trend line है एक और चीज होती है कि market लेट से दो बार करता है test and यहाँ पे रिटेस्ट करके जाता है तो यहाँ पर क्या यह trend line है the answer is not यह भी trend line नहीं है क्यों क्योंकि यहाँ पर 3 touches होना important है trend line बस यही है लेकिन यह वाला example मैंने इसलिए दिया न क्योंकि आप देखो कि यह चीज है न बहुत जादा बार form होती है तो अगर इसके पीछे का logic समझेगे न कि अगर यह trend line नहीं है तो फिर भी यह क्यों work करती है तो इसके पीछे का सबसे बड़ा logic यह होता है कि यह जब एक बार touch करता है न और दूसरी बार touch करता है तो lower time frame पे अगर आप जा करके देखोगे तो यह important यहाँ पे आपको थोड़ा साना consolidation दिखेगा जो कि आपको multiple touch करा देता है तो जिस अभी हम लोग current time frame पे अगर आप देख रहे होगे आपको वहाँ पे यह सिर्फ 2 touch दिखेगा लेकिन आप smaller time frame पे जाओगे तो वहाँ पे आपको multiple दिखने वाला तो इसका जो सबसे best होता है न क्या है कि अगर let's say 2 बार है अगर direct breakout हो रहा है तो इसको तो हम लोगों को नहीं ही trade करना है लेकिन अगर 2 बार के बाद अगर यह retest करके exactly अगर यह यहाँ से उपर जा रहा है न तो हम लोग यह high बनता है न इसके swing break के उपर हम लोग entry ले सकते हैं यह trend line नहीं है लेकिन हम लोग इसके उपर entry ले सकते हैं तो यह मैंने आपको एक extra चीज बताई mean जो है हमारा जो trend line है यह है अब हम लोग इसको कैसे sharp करने वाले हैं इसके बारे में हम लोग समझने वाले हैं ठीक है तो अब हम लोग बात करते है direct live market में हम लोगों को trend line क आपको बहुत तरीके के होते हैं ठीक है तो हम लोग इसको अब classify करते हैं तो पहला होता है कि direction of trend राइट तो हम लोग इसको नाम देते हैं dot ठीक है short form में direction of trend और दूसरा होता है आपको AGT मतलब against the trend direction of trend और against the trend में क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ मैंने जो अभी जित लाइन का वेट करके ये करते हैं एक और ट्रेंड लाइन होती है जो कि आप देखोगे बनते हुए वो कुछ इस तरीके से दिखती है अगर आप देखोगे वो इस तरीके से जाएगी and हम लोग उसे इस तरीके से मार्क करते हैं ये इस तरीके से आपको कुछ दिखेगा and फिर यह होती है तो उसमें क्या होता है कि market उपर जा रहा होता है और हम लोग उसके लोग को join करके mark करते हैं तो यह होता है हमारा against the trend तो हम लोग दोनों को एकदम detail में समझने वाले direction of trend को भी and against the trend को भी अब इससे पहले कि हम लोग इन सारी चीज़ों को समझे न तो अभी हम लोगों का सबसे जो important चीज़ है वो यह समझना है कि trend line को draw कैसे करें what is the correct way of drawing trend line ताकि हम लोग real market में भी कर पाए trade ओके तो गाइस अब हम लोग ना direct trend line को draw करना सीखते हैं तो देखो line अगर draw करना है न तो हम लोग एक पास दो method होते हैं पहला होता है कि हम लोग line segment draw करें दूसरा होता है कि rate draw करें तो अब देखो line segment and rate में क्या होता है simple सी चीज़ है तो अगर आप में यहाँ पर देखोगे न तो आपको trading view में by default tool मिलता है trend line tool तो trend line tool का कैसे होता है तो मैं आपको एक बार direct न live market में ही आपको दिखाता हूं draw करके just wait a minute अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर कहाँ बन रहा है एक trend line यहाँ पर देखो आपको एक trend line दिख रहा है तो हम लोग क्या करेंगे कि trend line tool लेंगे and मैंने आपको क्या बता है कि हम लोग origin से करेंगे और हम लोग इसमें ना mark करेंगे तो अगर आप देखोगे इसमें आप mark करते हो तो आपको यह एक trend line दिख रहा है क्या इसमें 3 touch है अगर आप देखोगे यहाँ पर 1 touch 2 touch 3 touch 4 touch 5 touch और फिर जा करके आपको इसमें breakout को देखने को मिला है आपको इसके अंदर तो अब देखो इसके अंदर क्या चीज है है यह जो आपको trend line tool दिख रहा है इसको हटा देना है हमें इसको use नहीं करना है इसको ban कर देना है हम लोगों को हम लोग use करने वाले है retool अब retool क्यों use करने वाले है अब उसके पीछे का आप logic समझें trend line क्या होती है trend line के बारे मैंने आपको बता है था कि trend line में तीन touch होती है तो let side यहां से market इस तरीके से कुछ उपर जा रही है ठीक है and तो हम लोग क्या करेंगे न rate tool का use करके कि अगर यह सच में trend line valid होगी तो हम लोग अगर एक swing से दूसरे swing को अगर हम लोग join करते हैं यानि एक rate tool का use करते हैं अगर हम लोग एक swing से दू swing तक join करते हैं तो अगर वो trend line सच में valid होगी तो third touch तो हो जाना चाहिए right क्योंकि अगर नहीं हो रहा है इस company वो trend line valid नहीं है ठीक है तो हम लोग इसे लिए rate tool का use करेंगे और यह rate tool का अगर आप use करोगे न तो आप देखना आप कितने ज्यादा easily और आप जल्दी trend lines को draw करना सीख लोगे ठीक है तो मैं आपको आप direct example दिखाता हूँ तो अगर आप इसका low ठीक है लेट से live market है हम लोग क्या करेंगे पहला swing हुआ और दूसरा swing पे हम लोगों ने draw करके छोड़ दिया अब आप देखो कि इसमें क्या हो रहा है क्या third touch automatic हुआ fourth touch हुआ fifth touch हुआ तो guys देखो आप ने सिर्फ इन दो को join किया अगर आप यहाँ बजार के देखोगे और automatically इसको respect कर रहा है इसका मतलब क्या है कि यह एक valid trend line है तो अभी इसमें दो चीज हुई पहला चीज हुआ है हम लोगों को जो देखना था वो था कि automatic touch हो रहा है और एक guys आपको manual touch होगा यानि कि आपको adjust करना पड़ेगा जिसका कि मैं example अभी आपको दूँगा तो automatic आपको समझ में आ गया कि कैसे होगा कि पहला touch दूसरा touch को हम लोगों ने join किया and बाकि के जो third touch है वो automatic हो गया उसके बाद हुए ना हुए उसे अपने को मतलब नहीं है अपने को minimum 3 touch चाहिए राइट अच्छा देखो हम लोगों ने यह trend line ऐसे क्यों रहा किया क्योंकि हमारा trend आप है हम लोग यहाँ पे बात कर रहे है direction of trend की ठीक है dot की हम लोग बात कर रहे हम लोग against the trend के बारे में अभी कुछ भी बात नहीं कर रहे है हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे direction of trend की तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा अब हम लोग ना manual का एक example देखते है, manual इसी time बना था एक, अगर आप उपर जा करके देखोगे, अच्छा एक और example यहाँ पे ना, मुझे देखो दिख रहा है, अगर आप यहाँ पे देखोगे, इसको अगर हम लोग जॉइन करते हैं, इस swing से, इस swing तक अगर हम लोग जॉइ trading purposes, क्यों नहीं मानता हूं trading purposes, क्योंकि आप भी इस rule को follow कर सकते हो, simple सी चीज़ है, अगर हमारा trend उपर है ना, और हम लोग breakout trend line की use कर रहे हैं, तो जो हमारा जो zero degree का जो angle होता है, trend line हमेशा उसके नीचे होना चाहिए, right, zero degree से थोड़ा सा भी नीचे हो, लेकिन चलेगा इसा नहीं, क्योंकि बहुत सारो लोग क्या करते हैं, मैंने देखा है, ऐसे करके वो drawing करते हैं, और यहाँ पर इस ऐसे वाले trend line breakout के उपर trade करते हैं, तो मैं नहीं preference करता हूं, इसमें use करना, आप चाहो तो कर सकते हो, लेकिन मैं क्या करता हूं, मैं आपको वो बता रहा हूं कि जो zero degree के angle वाली जो नीचे वाली जो है वो वाली मैं use करता हूं, similarly अगर let's say मैं downtrend में हूं, तो मैं क्या करूंगा, let's say यहाँ पर बन रहा है, and मैं यहाँ पर यह करूंगा, and ऐसे करके breakdown के उपर मैं trade करूंगा, again कैसी होगी, कि वो जो zero degree होगी, उससे उपर होनी चाहिए तो आपको समझ में आ गया हो, कि यह आपको ध्यान देना है, ठीक है, तो यह जो था मैंने draw किया, क्या यह trend line थी, नहीं, लेकिन आपको देखो न, यह work करते हुए, इसके पीछे का logic क्या है, इसके पीछे का logic है, simple है, मैं पुराने concepts नहीं भूलने है, यह था हमारा simple support and resistance, क् देखो कितना touch हो रहा है, एक touch, दो touch, तीन touch, चार touch और यह हुआ, मैंने आपको बताया कि आपको यह lower time frame में आप मत करना, क्योंकि आपके losses होने के chance है, लेकिन आप higher time frame में देखोगे, तो देखो यह कितना अच्छे तरीके से work किया था, एक touch, दो touch, तीन touch and चार touch, ठीक है, तो यह हो था guys, आपका SNR breakout, ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा auto वाला, ठीक है, अब मैं आपको na manual का example देता हूँ, ठीक है, जो कि आपको बहुत जादा बार बनने वाला है, तो हम लोग जाएंगे उसके लिए bank nifty के chart पे, ठीक है, तो आपको यहाँ पे bank nifty दिख तो आप कर सकते हो try इसको, ठीक है, तो क्या करेंगे हम लोग अगेन, आप देखो live market में क्या होगा, ठीक है, मैंने ऐसे किया, तो let's say आगे की चीज़े नहीं बनी है, ठीक है, आगे तो हमें दिख रहा है कि उपर जा रहा है, लेकिन आगे की चीज़ नहीं बनी है, तो हम लाइव market में actually में क्या करेंगे, let's say live market में यहीं तक बनाए, ठीक है, यहीं तक बनाए, तो हम लोगों को दो swing high दिख रहा है, since हमें दिख रहा है कि market यहाँ उपन हुआ और उपर गया, तो हमें uptrend line को खोजना है, तो market देखो, यहाँ पर मैंने पहले दो swing को join किया, अब इसके उपर candle बनने लग गए, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको update कर देंगे, ठीक है, आपको समझ में आया होगा, अब देखो फिर आगे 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 बन रहा है, यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे ना direct breakout आ कि एक दो touch को हम लोग करते हैं, थर्ड automatic हो रहा है, लेकिन गाईज, अगर हम लोग इसको ऐसे update करते हैं, तो हमारा trend line valid बन गया, क्या कि हम लोगों ने manually adjust किया है, तो उससे क्या हम लोगों ने कोई rule को violate किया, आप देखो, पहला touch, दूसरा touch, तीसरा touch, क्या जो तीनों touch हु automatically तीसरा touch हो जाता है, जो कि बहुत easy होता है, तो यह जब बने ना, तो मैं तो miss नहीं करता हूँ इसको, manual में क्या है, कि थोड़ा सा आपको discretion आ सकता है, हो सकता है, आपको confusion हो जाए कि कैसे करना है, ठीक है, तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा, तो अब guys हम लोग ना, इ आपको horizontal line draw करनी है, तो यहाँ पर मैंने horizontal line draw कर दी, यहाँ जितने touches हुए है, और फिर आपको extreme swing point जो trend line के पास है, वो draw करनी है, extreme swing कोई मतलब क्या, जैसे देखो, यह यहाँ पर गया, तो इसको भी mark कर दो, यहाँ से देखो उपर गया, इसको भी mark कर दो, ठीक है, हमारी जो target क्या होगा guys, first target होना चाहिए, जो touches है, तो ideal तो यहीं पर होना चाहिए, तो इसके उपर तो हमारी entry होई है, second entry guys, second target, I mean, होगा वो यहाँ पे, अब आप देखो कि market को इससे फर्क नहीं पड़ता है, कि मैंने कहाँ पर entry की है, risk to reward क्या होता है, market को इससे फर्क पड़ता है, कि हमारे swing points का है, तो यह है, कि यहाँ पर risk to reward हमारे adjust हो रहा है, नहीं हो रहा है, next target हम लोग क्या कर सकते, यह डाल सकते, यह डाल सकते, और ultimately हम लोग risk to reward यहाँ पर यह डाल सकते, अब यहाँ पर ना, एक चीज़ है, आपको ध्यान से सुनना है, अगर हम लोग यह point याद र जा रहा है and आप यहां पे कर रहे हो तो उसमें guys आप extreme target को नहीं कर सकते हो target ठीक है unless वहां पे change of trend है तो मैं अब यह थोड़ा confuse हो गया होगा मैं आपको यह अच्छे से explain करूँगा एक example show करके लेकिन आपको यहां पे ना इतना सब्झ में कि जब भी direction of trend है उसमें आपके जो highest जो है target उसके touch होने के chances सबसे ज़्यादा हाए होते हैं अब मैं क्या करता था मैं आपको यह बला था मैं पूरे trend line के breakout का wait नहीं करता था मैं पहले ही जैसे यह candle बनी न मैं इसमें थोड़ा सजादा न यहां का stop loss लगा करके buy करता था क्यों क्योंकि मुझे anticipation होता था कि यह trend line breakout हो सकता है अब आपको यह कैसे होगा वो तभी होगा जब आप बार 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 सीम चीज को आप देखोगे न तो आप भी यह easily guess कर पाओगे कि यह trend line हमारा sustain करेगा या नहीं करेगा तो I hope आपको समझ में आया होगा कि क्या करना है ideal entry क्या होनी चाहिए ideal entry हमारी यह होनी चाहिए अब पहले ले सकते हो वो कब लोग है जब आपका discretion बिल्ड होगा जब आप बार बार सेम चीज को देखोगे ठीक है अगर आप यहाँ पर देखोगे तो देखो यहाँ पर भी मुझे एक trend line दिख गई एक touch दो touch ठीक है यहाँ पर हुआ अगर हम लोग यह था और अगर हम लोग इसको manually update करते तो यह देखो यह हमारा trend line बना एक touch दो touch तीन touch कोई भी rule हमारा violate नहीं हुआ breakout हुआ extreme target हम लोग target करने वाले हैं यह ठीक है तो यह hope आपको समझ में आया होगा और भी बने थे शायद इस समय राइट एक देखो यहाँ पर बनाता है एक touch दो touch तीन touch अगर आप यह ऐसे draw करोगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा अब जो मैंने आपको बताया दाना तो guys यह देखो यह direction of trend है मतलब क्या है कि हमें पता है कि market morning उपर गया and तब जा करके हम लोगों ने किया अब हम लोग अगर आप देखोगे अगर मैं against the trend draw करता हूँ ना तो देखो क्या होता है for example अगर आप देखोगे यह trend line लिया मैंने इन दोनों को touch किया तो नहीं हुआ अगर मै इसको करता हूँ थोड़ा सा तो देखो थोड़ा सा मही न हमें यह 3 touch मिल गया 1 touch 2 touch 3 touch क्या यह trend line valid है the answer is yes trend line तो है यह क्योंकि इसमें 3 touches है हम लोगों ने कोई rule को violate भी नहीं किया यानि कि कोई candle वगरा close या open नहीं हुई है लेकिन आप देखोगे अगर हम लोग इसको treat करें होंगे तो क्या-क्या होंगे हमारे targets right extreme swing points मैं 1 minute draw कर देता हूँ अगर आप यहाँ पर देखोगे तो देखो यहाँ पर breakout तो हुआ लेकिन इसने ना final target जो होता है उसको touch नहीं किया क्यों नहीं touch किया इसके पीछे का reason यह था क्योंकि हम लोग trend के direction में नहीं है हम लोग trade कर र देखा या फिर कुछ structure shift हो रहा है तो आपको दिख सकता है कि यह यहाँ पर इसको change हो करके यहाँ नीचे आ सकता है लेकिन uptrend में अगर आप AGT against the trend अगर आप trend line draw करोगे तो आपका extreme target नहीं hit होने वाला and यह बहुत छोटी सी चीज होती है जो कि बहुत सारे लोग mistake कर देते इसमें and फिर वो सोचते हैं कि यहाँ trend line तो work ही नहीं करती है market में तो I hope आपको समझ में आया होगा कि against the trend में क्यों हमारा overall hit नहीं होता है तो guys अब हम लोग है न यहाँ पर दो important चीजों को हम लोग यहाँ पर समझने वाले हैं तो guys सबसे पहला है न जो कि traditional जो मतलब मैंने देखा है लोग क्या करते है trend line को support resistance के रहा है मतलब reversal trade करते for example जैसे ही let's say मैंने यह draw किया न तो अभी let's say क्या हुआ let's say यह सही है तो लोग क्या करेंगे न कि let's say यहाँ पर देखेंगे कि वो मतलब resistance ले रहा है ठीक है अगर आप trend में है तो अगर support ले रहा है तो वो क्या क सही नहीं है करना सही इसलिए नहीं है sideways market में यह आपको अच्छे से work कर सकता है लेकिन trending market में आपको यह नहीं work करेगा अच्छे से उसके पीछे का reason यह है न कि trend lines के जो swing होते हैं यह जो आप देख रहा है origin दूसरा यह यह सब guys liquidity levels होते है liquidity levels होते है मतलब क्या है कि जब भी market up trend में हैं यहां से उपर आया न तो यहां से जब selling आई न तो यहां पर लोगों के stop losses होते हैं तो most of the time क्या होता है कि market उन सारे stop losses को hit करता है इसलिए आप देखते हो कि यह इस तरीके का one way momentum आपको यहां पर देखने के लिए मिलता है तो इसलिए मैं कभी भी trend line में as a उसको support resistance मतलब reversal के लिए use नहीं करता हूँ I always use it as breakout क्योंकि आप देखो यहां से ले करके यहां तक बनने में उसको कितना time लगा अगर आप यहां पर देखते हो यहां से ले करके यहां तक बनने में उसको लग गयाएगा 99 bars ठीक है और वही आप देखो कि यहां से ले करके same to same उन सा stop losses को लेने के लिए कितना लगा है आपको लगा है सिर्फ 10 बार क्यों क्योंकि जितने भी लोग थे यहां पर जितने भी लोग ना short करने का try कर रहे थे वो सारे यह देखो यह जितने भी है यह जितने भी touch है यह सारे लोग यहां पर short करने का try कर रहे थे इसलिए आपको दि ब्रीक आउट के लिए आपको दिखेगा कई बार कि आपको एक बार दो बार तीन बार लेकर के उपर भी जा रहा है फूर्थ टाइम भी उपर लेकर जा रहा है बट गाईज आप जब भी ट्रेड कर रहे हो इंडेक्स में तो आपको समझना होगा कि आपको उतना ज्यादा उ तो आप ड्रॉ करो ना तो आप जब ट्रेंड रहे तब ड्रॉ करो साइडवेज मार्केट में मत करना साइडवेज मार्केट में करोगे क्या होगा यहाँ पर आपको ब्रीक आउट होगा आटोमेटिक वाले भी मैनुवल तो ठीक छोड़ो आटोमेटिक जिसका आपको चां के लिए जाते हो तो देखो यह तो गाइज देखो आपको यहाँ पर टागेट हिट कर दिया लेकिन गाइज ऐसे चौपी जब हो ना पूरा साइड वेज हो तो आप प्लीज इसके अंदर अपना हाथ मत जलाना इसमें यह आपके स्टॉप लोसे हिट होने के चांसे बहुत ज दिस्क्रीशन का है एंड आप इसको जितने ज्यादा दिन तक आप्ट्रेड करोगे उतना ही ज्यादा आपको यहाँ पर डिस्क्रीशन स्ट्रॉंग होने वाला है ठीक है तो गाइज अब है ना हम लोग थोड़े से और दूसरे पेर्स में भी देख लेते हैं ठीक है तो अ तो मैं इसलिए आपको यहाँ पर लाया हूँ अगर आप देखोगे यह देखो ठीक है क्या करने वाले है रे टूल का यूज करेंगे टेंड लाइन को तो यूजी नहीं करना है उसको भगा देना है अपने को पहला दूसरा अब अब देखो क्या हुआ है पहला टच दूसर टच एन यहाँ पर इसने ब्रेक डाउन दे दिया तो क्या यह ट्रेंड लाइन है इस अपसलूटली नॉट यह ट्रेंड लाइन नहीं है ठीक है बट इसको फिर भी ट्रीड किया जा सकता है मैं नहीं आपको एडवाइस करूंगा बट मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ क् आपको लेवल होते हैं ठीक है तो गाइस यह ट्रेंड लाइन नहीं है फिर भी आप देख सकते हो इसको ठीक है तो यह एक छोटी सी चीज थी एक्स्टा जो की मुझे आपको बतानी थी आप इसको देख सकते हो ठीक है अब हम लोग और एक्जामपल देखते हैं अगर आप देखोगे यहाँ पे क्या है देखो यहाँ देखो हाई लोवर लो बन रहा है तो हम लोग यहाँ पे ट्रेंड लाइन ना ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं अगर आप देखोगे यहाँ पे पहला टच दूसरा टच तीसरा टच हो गया अगर आप पांच मिनट में देखोगे तो और अच्छे से देखेगा, किदर गया, पहला टच, दूसरा टच, तीसरा टच, यहाँ पर आपको breakdown देखने को मिला, swing high का stop loss, ठीक है, आपको देखो, यहाँ पर अच्छा आपको, यहाँ पर hit हुआ, क्यों हुआ, क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर market आप देखोगे, तो lower low, lower low बना रहा था आपको, तो इसलिए जागर के हुआ, अगर आप against the trend करोगे, मैंने आपको बताया है, कि आपके chances है, stop losses hit होने के, देखो, यहाँ पर भी मुझे देखो, एक trend line दिख गई है, ठीक है, यहाँ पर तो कैसे बनेगा, अब let's say आगे नहीं बनाया हमारा, ठीक ह तो let's say मैं इसको अगर draw करता हूँ, ठीक है, downtrend है बिलकुल, पहला touch, दूसरा था teacher touch, यह हुआ यहाँ पर entry होगी, यहाँ पर stop loss होगा, क्या हो गया, stop loss hit हो गया, congratulations इसमें भी stop losses hit होते, stop losses सब जगर hit होते हैं, ठीक है, तो इसमें इतना कोई shock होने वाली चीज नहीं है हमारे अगर हम लोग यह करते हैं, तो क्या हुआ, एक touch, दो touch, तीन touch, देखो, यह automatic बना, ठीक है, यह देखो, इसने मस्त दिया, ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा चीज है यह, ठीक है, अब मुझे एक important चीज बताने है, जो कि बहुत ही जादा important है, हम लोग अभी अभी जो मैं आपको next चीज बताऊंगा, वो आपको बिलकुल guys ध्यान से सुनना है, तो guys कई बार क्या होगा ना, कि आपको दिखेगा कि एक particular time frame बेना, कि fail हो गया है, नि third attempt में direct touch हो गया, लेकिन higher time frame में वो आपको एक perfect touch होगा, तो उसका ना एक example था, मैं आपको वो एक example दिखाता हूँ, कि let's say, अगर आप देखोगे यहाँ पे gold में, यहाँ पे अगर आप gold में, इसको अगर आप join करते हो, तो आपको देखो guys, यहाँ पे दिखेगा कि इसने ना, यहाँ पे एक दे दिया breakout, ठीक है, यहाँ पे इसने breakout दिया, यहाँ यहाँ पे नीचे चला गय तो हम लोग क्या करेंगे, as per the rule guys, हम लोग as per the rule क्या करेंगे, हम लोग इसको update करेंगे, right, क्योंकि यही होना चाहिए हमारा ideal case scenario, but यह हम लोगों को एक smaller time frame में लग सकता है, कि यह हमारा सही से work नहीं किया, लेकिन वही चीज़ को अगर आप एक higher time frame पे जा करके देखोगे न अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो क्या होगा, एक touch, दो touch, तीन touch, एक बार हम लोगों ने manually adjust किया, एकदम perfect and फिर यहाँ पे breakout मिला and guys हम लोगों का target यह होने वाला है, तो आपको यह चीज़ ना समझ में आ गई होगी, तो इसका solution क्या है, इसका solution simple सी चीज़ है, कि आपक क्या करना है, कि आपको time frame में, जब आप यह trend line draw करोगे, तो आप higher time frame से start करो, यानि आप higher time frame में draw करो, तो let's say, जैसे कि सबसे best जो मुझे लगता है, कि आप इस तरीके से join करो, अगर आप पहला दूसरा करोगे, guys देखो यह ना actually, मैंने smaller time frame के करेंट wrong draw हुआ था, अगर perfect third touch automatic है, इसका हमारा trend भी अप है, तो chances यह था कि at least यहां तक तो आना ही था उसको, क्योंकि यहां पे मैंने आपको बता है stop losses होते, अगर आप देखोगे, उसके बाद market यहां से गिर गई थी, लेकिन आपको यहां तक आएगा, क्योंकि यह up trend है, and इनके swing point पे stop losses थे, तो उ automatic example देखा, लेकिन यही अभी same to same चीज़ मैंने आपको दिखाए, कि अगर मैं 30 minute के time frame पे जाता हूँ, वापस से अगर मैं आपको दिखाए हूँ, तो आपको वहां पे दिखेगा कि मेरा third attempt में breakout हो गया, अगर आप यहां पे देखोगे, third attempt में breakout हो गया, candle open हो गई, and यहां आपको fail होते हुए दिखेगा, लेकिन अगर आप higher time frame में देखोगे, तो यह होगा, तो मैंने आपको बताया, इसका solution क्या है, कि हमेशा trend line को higher time frame में करना है, तो मैंने आपको यह gold वगरा ठीक है, अभी जैसे मैं एक और example आपको दिखा देता हूँ, bitcoin का, अगर आप देखो तो मैंने यह बनाया था trend line, अगर आप देखोगे तो इसने कितना time लगाया था, अगर आप देखोगे इसने यहां से यहां movement देने में लगाया था, इसने दो दिन 12 घंटे लगाये थे, टीक है, and इसने complete कितना कि अपना final target वो सिर्फ 5 hours में कर दिया, आप देखो कितना जाल होता है, क्यों again same to same चीज़ यहां पर liquidity होती है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, अगर आप देखोगे तो यह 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 आपको target होंगे, टीक है, तो मैं आपको bitcoin का just example दिया, आपको यह समझान important observations है न, वो मैं अब आपको बताने वाला हूँ, तो अब मैं आपको बताता हूँ important points, तो सबसे पहली चीज़ है कि one minute time frame में जो हमारा origin होना चाहिए, वो current date का ही होना चाहिए, यानि कि ऐसा नहीं है कि हम लोग last किसी date से start के draw करना and यह draw हुआ, मतलब क्या हुआ, let's say, जैसे कि यह वाला example अगर हम लोग देखते हैं, last Friday का, तो अगर आप यहाँ पर देखोगे, तो क्या है कि यह जो origin है, वो आज 26 July का है, तो मुझे जिस दिन trade करना है न, उसी date का होना चाहिए, ठीक है, उसके पहले से हम लोगों को नहीं लेना है, तो one minute time frame में trade करने का एक क्या profit हो जाएगा, कि आपको पीछे की analysis अगर आप नहीं भी करोगे, तो कोई मतलब नहीं है, क्यों क्योंकि जब भी आप इसे trade करोगे, आपको पुराने data से कोई मतलब नहीं पड़ता है, यह जो पुराना है न, पीछे का, उससे आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, आप आपको focus करना है सिर्फ आज के दिन पर, कि आज के दिन पर क्या trend बना and क्या direction बन रहा है, I hope यह clear होगा, तो आपको यह कितना बन सकता है, आपको यह दिन में न, एक दो बार आपको easily मिल जाएगा, अगर range, बड़ा range, volatile market रहे या फिर trending हो, तो आपको एकदम अच्छी entry मिल जाएगे, इदम dead sideways हो, जैसे कि अगर आप यह देखोगे, यहाँ पर मैंने आपको बता है कि यहाँ पर trend line आपको नहीं draw करनी है, क्योंकि आपका stop losses हिट होने वाला है, and preferences क्या देने वाले, preference guys हम लोग हमीशा auto को देंगे, जिसमें कि automatic third touch हो रहा है, ठीक है, तो guys यही था summary type BATR, यानि automatic trend line जिसमें बनेगा हम लोग सिर्फ उसको करने वाले, type B क्योंकि इसमें हम लोग 0.5% का risk ले करके करते हैं, अब इसके अंदर ना कुछ और important point है, अब जैसे 1 minute का मैंने बता दिया कि सिर्फ आज का होना चाहिए, 5 minute का जब हम लोग trend line की बात करेंगे, इसका मतल जो personal notice किया है, कि indices whenever we are trading, कि जितने ज्यादा higher time frame के जाते हैं खास करके trend lines में, तो उसमें against the trend तो कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसमें failure के तो chances बढ़ते हैं, even when अगर आप direction of trend करते हैं, since वो trend line ना सबको दिखता है, तो उसके कारण क्या होता है, कि वो trap करना start कर देत हैं, तो अगर intraday perspective से बोलो, तो मुझे लगता है कि one minute and five minute best है, अगर हम लोग index में trade कर रहे हैं, अगर आप stocks वगेर अगर आप देख रहे हो, तो फिर तो आप किसी भी time frame में देखो, कोई भी आपको issue नहीं होने वाला है, तो I think अब clear हो गया होगा कि कैसे करना है, तो index में अगर करना है, तो या तो one minute में करो, या तो five minute में करो, अच्छा, मैंने आपको अभी बताया ना, कि अगर आपको draw करना है, कभी भी trend line, तो आप higher time frame से lower time frame में आएंगे, तो आपको ना, वो ज्यादा अच्छा बनेगा, तो अभी जैसे मैं आपको इसी में na clubbing करके, अब मै टेलिग्राम चैनल के उपर, इस zone को मैंने update किया था, आपको याद होगा, and यहाँ पर हमारा must breakout आया था, यह हुआ था, तो अब एक है कि आप इतनी late जाकर के entry करो, second क्या है, कि अब आपके पास since up trend line भी है, तो आप smaller time frame में, छोटी stop losses के साथ, आप entry कर सकते हो, तो for example, अग मैं यहाँ पर जाओंगा, यहाँ पर मेरी entry होगी, यह होगी हमारी stop loss, अब आप देखो, यहाँ पर तो अगर trend line के अनुसार से देखोगे, तो यहाँ पर आपकी exit हो जानी चाहिए, लेकिन since हमें पता है कि यह सिरु smaller time frame का narrative है, full अगर हम लोग देखेंगे 5 minute के time frame में, तो ह swing से आप यहाँ तो trail कर सकते हो, या फिर हमारा gap filling का level होगा, तो आप देखोगे कि वहाँ तक गया है, तो अगर मुझे entry करनी होगी, तो let's say अगर मैं EC यहाँ तक का लेता हूँ, तो आपको देखो, यहाँ पर 1 ratio 10 मिल गया, और इतने छोटे stop losses के साथ, तो अब मैं जो करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, आपको पता है, मैं option selling करता हूँ most of the time, option buying भी करता हूँ, लेकिन option selling भी करता हूँ, buying mostly करता हूँ, जब मुझे यह रहेगा, अगर आप देखोगे, यहाँ पे, क्या है, अगर मैं आपको entry बता हूँ ना, कि मैं अगर कैसे entry लेने का होता, तो let's say जब मुझे पता है, कि यहाँ पे मेरे एक train line बनी है, और उपर में हमारा support and resistance का भी है, जो कि already test हो चुका है, यहाँ पे guys आपको ध्यान देना है, कि मैंने बोला है कि already test हो चुका है, यानि कि next attempt में यह break हो सकता है, तब आपको लेना है, एक बार गया, दो बार लिया, तब आप यह risk नहीं ले सकते हो, गर आपको करना है, तो stop loss आपको cost पर लाहर के trail करना होगा, आपको wait करना होगा कि third touch ले and फिर जा करके breakout ले, I hope आपको समझ में आया होगा, मैंने क्या बोला यहाँ पे, कि since यहाँ पे already था, इसलिए chances very very high थे, कि यह यहाँ पे break हो जाता, तो अ लगाँगा चार्ट पर ठीक है, मैं लगाता हूँ यहाँ 51,000 PE, अगर मैं लगाता हूँ 31st July का, अब मेरी देखो entry कहाँ पे दिखा रही है, 1 minute time frame के, मैं बोल रहा हूँ कि लेट से मैं before breakout भी नहीं लेता हूँ, मैं breakout के बाद लेता हूँ, 11, exact 11 बजे तो, अगर मैं लगाँ इसको, exact 11 बजे, कहाँ पे थी हमारी entry, ये थी शायद, ये राइट, ये थी हमारी breakout candle, आप देखो आपको क्या करना था, यहाँ पे short करना था, हमारा swing high कितना बनता, ये बनता, तो ये हो जाता हमारा stop loss, and ये होती हमारी entry, आप देखो सिर्व ये 2 candle, 1 minute के time frame में था, and ये must आ जब आप club करके करोगे न, कि अब trend line, and support and resistance को जब आप mix करके करोगे, तो आपकी और भी ज्यादा accuracy बन जाएगी, and हमारा risk to reward भी बड़ा हो जाएगा, तो ये था मैंने बताया कि कैसे आप higher time frame में जा करके, support and resistance, and lower time frame में आ करके trend line को आप club करके कर सकते हो,